नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं LAN cable. मार्केट से कुछ इस प्रकार प्रकार से आपको LAN cable परचेज होती है। इस LAN cable पे आपको R J forty five connector लगाने होते हैं। तो उसके लिए एक D Link पैच कोड काम करता है। तो सबसे पहले इस केबल को पंच करने के लिए मार्केट से ये लैन पंचिंग टूल अवेलेबल है। इस लैन पंचिंग टूल को लीजिए और इससे इस केबल को हल्का सा काट लीजिए। केबल कट करने के बाद इसके इंटरनली, और आपके नॉलेज के लिए बता दें, ये LAN cable है, ये दो तरह से आती है, UTP और STP। STP होती है शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल और UTP होती है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। अगर हमने इंटरनली कहीं केबल यूज़ करनी है फिटिंग में तो हम UTP लेंगे अनशील्डेड, और अगर हमने आउटडोर में यूज़ करनी है तो हम शील्डेड लेंगे। तो दो तरह की पैच कोड आती है मार्केट में, और इसके प्रकार भी होते हैं कैट फाइव, कैट सिक्स। मोस्टली हम कैट सिक्स यूज़ करते हैं आउटडोर में, कैट फाइव इंडोर में, क्योंकि कैट फाइव थोड़ी हार्ड होती है और कैट फाइव थोड़ी नरम केबल होती है। तो ये बीच में इंटरनली फॉल है, ये कैट सिक्स में मिलेगा, फाइव में नहीं मिलेगा आपको। तो अब आपको दिखा दें, इसमें ये चार पेयर निकलेंगे इंटरनली। इनका पेयरिंग है, एक पेयर को बोलते हैं ऑरेंज ऑरेंज वाइट, एक होता है ब्लू ब्लू वाइट, एक होता है ग्रीन ग्रीन वाइट और एक होता है ब्राउन ब्राउन वाइट। तो आपको क्या करना है, इस पेयर को सबसे पहले अनपेयर कर लेने हैं और इन केबल्स को ऐसे हाथ से स्ट्रेट कर लेना है, बिल्कुल स्मूथ, क्योंकि इनमें पेयरिंग की वजह से प्ले होती है। चारों पेयर्स को अनप्लग करेंगे और इनको ओपन कर लेंगे जी, चारों के चारों पेयर। ये ग्रीन और ग्रीन वाइट को अनपेयर कर लिया, पहले ऑरेंज ऑरेंज वाइट को कर लिया। ये चारों पेयर्स हमने अनप्लग कर लेने जी। ये देखिए, अब अनप्लग होने के बाद हमें मार्केट से लेके आने हैं R J forty five connectors. कुछ इस तरह का कनेक्टर मार्केट से आपको मिलेगा। इस कनेक्टर में आठ पिने हैं, ध्यान से देख लीजिए। ये connector one time punching available होती है। ये कनेक्टर आपको मार्केट से मिल जाएगा। इस कनेक्टर में डाउन साइड में लॉक बटन है। इस कनेक्टर को एक नंबर पिन कैसे गिनना है, इस लॉक बटन को, जो ये लॉक बटन है, इसको नीचे की तरफ रखना है, ज़मीन की तरफ।
ठीक है जी। अब लेफ्ट साइड से, यानी कि इस कनेक्टर का जहां केबल इंसर्ट होगी वो सिरा रखना है हमने अपनी तरफ, और इसके लेफ्ट साइड से एक नंबर पिन काउंट होगी, वन टू थ्री, यहाँ से एक नंबर, यहाँ पे आठ नंबर। तो याद रहेगा, ये गलती नहीं करनी। कनेक्टर का जो लॉक पिन है वो रखनी है ज़मीन की तरफ, कनेक्टर में जहाँ केबल लगेगी वो रखनी है अपनी तरफ। तो लेफ्ट साइड से जो पिन शुरू होगी वो एक नंबर होगी और राइट साइड में एट नंबर होगी। अब D Link पैच कोड हम बनाएंगे। ये patch cord switch to switch, router to router, router to PC, her condition में काम करती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये वाला पेयर लेना है, कौन सा, ऑरेंज और ऑरेंज वाइट। इस पेयर को एज इट इज़ लगाना है। एक नंबर पे आपने लेनी है ऑरेंज वाइट और नेक्स्ट लेनी है ऑरेंज। ये है D Link पैच कोड। उसके बाद आपने लेनी है ग्रीन वाइट। नेक्स्ट केबल क्या लेनी है आपने, ग्रीन वाइट। पहले orange white, second orange, third green white. फिर आपने लेनी है ब्लू। ये D Link पैच कोड है, ये कोड हम नहीं बना रही है, पहले से स्टैंडर्ड कोड है वर्ल्ड वाइड। अगर आप मार्केट से D Link की बनी बनाई पैच कोड भी लाएंगे तो वो इसी कोड से बनी होगी। पहले हमने ली ऑरेंज वाइट, सेकंड हमने ली ऑरेंज, थर्ड हमने ली ग्रीन वाइट, फोर्थ हमने ली ब्लू एंड नेक्स्ट ली ब्लू वाइट, और नेक्स्ट आएगी सिक्स नंबर पे ग्रीन, और फिर आएगी ब्राउन वाइट और लास्ट में ब्राउन। तो इनको ऐसे स्ट्रेट कर लीजिए, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो दोबारा बता दें, कलर कोड आपको दिखा दें। एक नंबर पे ऑरेंज वाइट, दो पे ऑरेंज, तो एक नंबर पे क्या है ऑरेंज वाइट, दो नंबर पे क्या है ऑरेंज, तीन नंबर पे ग्रीन वाइट। पास से अगर दिख पाता है तो, ये फ्लैश की वजह से हम नहीं देख पा रहे, हम फ्लैश को ऑफ करके देखते हैं, शायद केबल्स दिख जाएं। ये देख सकते हैं अगर आपको दिखाई दे रही है तो।
तो ये हमारी फर्स्ट केबल है ऑरेंज वाइट, देन उसके बाद है ग्रीन वाइट। फर्स्ट केबल है ऑरेंज वाइट, उसके बाद है ऑरेंज, देन है ग्रीन वाइट, फिर है ब्लू, फिर है ब्लू वाइट, फिर है ग्रीन और लास्ट में है ब्राउन, ब्राउन वाइट। तो इस केबल को ऐसे स्ट्रेट करें और शेष केबलों को काट दें। एक चीज़ का ध्यान रखें, जो ये केबल की नॉब बनेगी ये सिमिलर बननी चाहिए, एक जैसी, और इसको इतना काट लेना है कि ये फोल कनेक्टर RJ45 के अंदर आ जाए। ये ध्यान रखिए, ये जो फोल है ये कनेक्टर RJ45 के अंदर आ जाए। तो ये इसमें लगा दिया हमने। ये हमारा कनेक्टर्स लगने के लिए तैयार है, देख लीजिए। इस तरह से लॉक साइड को नीचे एक नंबर पे हमने लगाया ऑरेंज वाइट, दो पे ऑरेंज, तीन पे ग्रीन वाइट, फिर ब्लू, फिर ब्लू वाइट, फिर ग्रीन, फिर ब्राउन, फिर ब्राउन वाइट, और इस कनेक्टर को हम यहाँ पे पंच कर देंगे। तो ये केबल का एक सिरा कंप्लीट हो गया। सेम ऐसे ही हम इस केबल के दूसरे सिरे को तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी पैच कॉर्ड बन गई। एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी ये पैच कॉर्ड बनानी है तो जो केबल का बिटवीन डिस्टेंस है वो 100 मीटर सिस्टम कहता है, बट हमें मैक्सिमम 80 मीटर से ज़्यादा उसे नहीं लेना है। तो इस तरह से आप लैन केबल्स के कनेक्टर्स लगा सकते हैं। आपको LAN cable चाहिए, UTP या STP, कैट सिक्स या कैट फाइव, वो रिक्वायरमेंट डिपेंड करता है। अगर आपका इंटरनली फिटिंग है तो कैट फाइव लीजिए, एक्सटर्नल फिटिंग है, आउटडोर में है, ओपन में केबल जानी है तो कैट सिक्स लेंगे। मार्केट में केबल पंद्रह से बीस रुपये मीटर आती है। ये एक आपको मार्केट से मिल जाता है, इसे बोलते हैं लैन पंचिंग टूल। इसके ज़रिए आप कनेक्टर्स को पंच कर सकते हैं। इसे बोलते हैं R J forty five connectors. ये कनेक्टर मार्केट में पाँच दस रुपये के आसपास आ जाता है, सिंगल लोगे एक या दो, कॉन्टिन्यूटी में लोगे तो चार या पाँच रुपये का एक कनेक्टर पड़ेगा।
दोबारा बता दें, केबल्स को पंच करने के लिए इस केबल को जब ओपन करेंगे तो इसमें चार पेयर निकलेंगे। एक कलर होगा, एक उसका ग्रीन, ग्रीन है तो ग्रीन वाइट, ऑरेंज है तो ऑरेंज वाइट, इस तरह से पेयर निकलेंगे। पेयर को अनपेयर कीजिए और इसको लगा दीजिए। ये कनेक्टर लगा दिया और ये दूसरा यहाँ पे। अब ये cable PC to PC, PC to router, PC to switch, everything जगह पे काम करेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए ताकि हमारा चैनल्स ऐसी बेहतरीन वीडियोस आपके लिए और भी लाता रहे। Thank you and bye bye.